हेलो एवरिवान स्वागत करती हूं आप सभी करत बाद फिर से मेरी यूटीब चैनल में ही तो आज फिर से आगई हमेशा की तरह एक रेसिपी ले कर तो आज हम बना रहे हैं लोकी के कोपते और उसे की पूरी वीडियो आज आप से बिक्षा शेयर करने जा रहे हैं तो यहां मीर्च थोड़ा सा धनिया पाऊडर और थोड़ा हाँ दाल देगे नमक और थोड़ा सा आप चाहें तो इंग कर दीजी तो इसको मिक्स कर लिजिए इसका एक बढ़ी हासा पेश्ट बनाकर तियार कर लिजिए कि जब आप इस तरीके से लोकी के कोपते और और तो आपके ल ताइट बनते हैं वह हमारे कोफते सबजी में टेस्ट नहीं आपाता है तो उसके बाद हमने कोफते के लिए तयार के लिए पेश्ट और सर्सों का तेल डाल दिया कड़ाई में तेल को अच्छे से गर्म होने के बाद इस तरीके से छोटे-छोटे हाथ की हैल्प से हमने डाल इसमें पकोडी के टाइप से यह देखिए अब दोनों तरफ से अच्छे से से कर इनको निकाल लेंगे आप चाहें तो इनको सोस के साथ इस तरीके से भी खा सकते हैं यह लोकी की एक तरह से पकोडिया बन जाती है और लोकी की पकोडियां तयार करने के बाद ही जो है लोकी के लिएूह बड़ी के लिए भी हैं तो बनाने के लिए हम ग्रेवी के लिए पयाज उस लेंगे देखें हैं त्हां तो बहुत ज्ल्ट ज्यादा मुन नहीं दada के लिए सब चाहें तो आप से ज़ Arya में णकर लिभाद लेए उसके बाद में तो दाल्दिय से पैसнемें नर्स नमक इतना एड़ कीजेगा सबजी के हिसाब से जितना कि आप पानी डालेंगे थोड़ा सा धनिया पाउडर डाल दिया है तो इस सबजी के हिसाब से डालना है नमक क्योंकि हम पहले कोफते में भी डाल चुके हैं तो पानी के हिसाब से नमक डालेगा अब इसके बाद से पानी एट करेंगे और पानी को बहुत ही अच्छे से उबाल लेंगे ही एपर पहले थोड़ा सा पानी एक किया है उसके बाद देंगे और इसको अच्छे से पका लेगी इसको बड़िए सा उबालाने देंगे जब पानी अच्छे से उबल जाएगा यह देखिए उसके बाद हमें इसमें कोफते अट करने हैं तो अभी यहां पर बहुत बढ़िया से उबाला चुके हैं गैस को मंदी करेंगे और इसमें कोफते डाल देंगे और अब धीमी धीमी आज पर इसे कम से कम पांच से दस मिनट के लिए पकने देंगे जिससे की जो यह रेशा है हमारा कोफतों के अंदर तक चला जाएगा और कोफते हमारे बहुत ही बढ़िया से एकदम तियार होंगे तो यह देखिए उबाल आ रहे हैं बढ़िया से अब ये देखिए कोफते हमारे तियार हो चुके हैं इतना पानी आप डालेंगे तब ही आपकी सब्जी परफेक्ट बनेगी थोड़ी देर के बाद ये रखकर खुदी गाड़ी सी हो जाएगी और कोफतों में अगर पानी आप कम डालेंगे तो आपके कोफते टाइट हो जाएंगे तो चलिए ये थी आज की मेरी वीडियो